जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। देख रहे हैं रुक्मणी पब्लिकेशन का नई बुक जो है Bihar Police Constable के लिए वॉल्यूम थ्री है दोस्तों। अति महत्वपूर्ण यह नई सिलेबस पर आधारित है सेट प्रैक्टिस है, है ना। Bihar Police Constable Re-Exam 2024 के लिए फुल डिस्कशन के साथ होगी दोस्तों। जैसे ही कंप्लीट होते ही हम लोग मैराथन क्लासेस को भी स्टार्ट करेंगे। तो चलिए हम लोग के पास टोटल हाँ वन हंड्रेड क्वेश्चन मिलेगी। अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों। आप हमारे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट राउंड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस test series for Bihar police constable exam set number सात आ चुके हैं हम लोग। तो आइए हम लोग लगाते हैं सेट नंबर सात को, टोटल वन हंड्रेड क्वेश्चन को फुल डिस्कशन के साथ। अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है इसमें। देखिए पहला क्वेश्चन इसमें बन रहा है क्या कि उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था, उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा को फहराना डैश के तहत हर नागरिक का मौलिक अधिकार है। बताइए किस अनुच्छेद के तहत? तो संविधान के अनुच्छेद उन्नीस के एक के ए के तहत, उन्नीस के एक के एक के तहत है, क के तहत। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि मूल संविधान में सूचियां और प्रविष्टियां को मिलान करना है हमें। तो आइए संघ सूची में कितने हैं, राज्य सूची में कितने विषय हैं और समवर्ती सूची में कितने हैं ये हमें बतानी है। तो संघ में सबसे ज़्यादा होंगे, ये तो कंफर्म रखिए, तो एक का ए होगा ही होगा, कंफर्म है, ठीक है। अब देखिए राज्य की बारी, तो संघ के बाद राज्य की बारी आती है, तो जस्ट उससे थोड़ी बड़ी, तो इससे जस्ट थोड़ी बड़ी कौन है, सिक्सटी सिक्स याद रखें, समवर्ती जस्ट सबसे कम है, है ना। तो आइए देखते हैं हम लोग कौन सा ये फॉलो कर रहा है हमारा। सबसे पहले जो है संघ के लिए हमने एक चुना, तो एक के लिए एक है। फिर राज्य के लिए हमने तीन चुना, तो ये तो कैंसिल हो गया पहला ऑप्शन। राज्य के लिए तीन और ये दो, यानी करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी बन गया। भारतीय संविधान की जो है सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के बीच जो है शक्तियों का विभाजन का विषय दिया गया है। इसके अंतर्गत तीन अनुसूचियां हैं, राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची। पहले जो अभी जो नाइन्टी सेवन है ना, पहले पता है संघ सूची में कितने थे विषय, नाइन्टी एट थे। अब जो है कितने हो गए, नाइन्टी सेवन हो गए। और राज्य सूची में पहले कितने थे, पहले जो थे आपके सिक्सटी सिक्स थे, अब वर्तमान में कितने हो गए हैं, तो फिफ्टी टू वर्तमान में हो गए हैं, फिफ्टी नाइन हो गए हैं राज्य सूची में, हमने फिफ्टी टू बोला, फिफ्टी नाइन हो गए, पहले सिक्सटी सिक्स था। ये जो फोर्टी सेवन है, ये फोर्टी सेवन कब था, पहले था, अभी वर्तमान में फिफ्टी टू हो गया है, ठीक है।
अगला देखिए, कह रहा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया है, बताइए। तो 1976 में जोड़ा गया था, बयालीसवें संविधान संशोधन। आंसर बनेगा ए। अगला है, निम्नलिखित में गलत बयान कौन सा है, आपको पढ़ के बताना है। तो आइए हम लोग रीड करते हैं और देखते हैं कौन सा गलत बयान है इसमें। देखिए, कह रहा है पहला कि लोकतंत्र में सामाजिक विभेद का राजनीतिक पर अवश्य प्रभाव पड़ता है, ये तो बिल्कुल सही है। अगला क्या है, लोकतंत्र सामाजिक विभेद के आधार पर देश को विखंडित करने की सहायता होता है, ये पूरा तरह से गलत है दोस्तों। तो यहीं से हमारा आंसर मिल गया, करेक्ट आंसर बी हो गया। हमें क्या खोजना था, गलत बयान को। अगला क्वेश्चन देखिएगा, असत्य मेल को चुनना है हमें, असत्य मेल को चुने। देखिए अनुच्छेद 48 में क्या है, समान नागरिक कोड दिया हुआ है, समान नागरिक कोड। अगला क्या है कि अनुच्छेद 50 में दिया हुआ है प्रारंभिक बाल्यावस्था का देखभाल। अनुच्छेद 49 में ग्राम पंचायत का गठन दिया है। अनुच्छेद 40 में कार्यों का अधिकार है ग्राम पंचायत के, और अनुच्छेद 45 में है समान कार्य के लिए समान वेतन। तो इसमें कौन सा सही उत्तर है बताइए। तो ये सभी हैं, करेक्ट आंसर डी होगा आपका, सभी करेक्ट है, सभी अनुच्छेद। असत्य मेल को चुनना है ना, तो असत्य देखिए सभी क्या है, उपयुक्त सभी होंगे। क्यों? क्योंकि 48 में पता है क्या आता है, 48 में आता है कृषि एवं पशुपालन का संगठन, तो ये पूरी तरह से गलत। अनुच्छेद 50 में बताते हैं, अनुच्छेद 50 में कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण, तो ये भी गलत हो गया। अनुच्छेद 49 में, अनुच्छेद 49 में क्या आता है, तो राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों व वस्तुओं का संरक्षण अनुच्छेद 49 में आता है, तो ये भी खत्म। और अनुच्छेद 40 में आता है ग्राम पंचायत का संगठन, तो ये भी कैंसिल। अनुच्छेद 45 में आता है क्या कि 0 से 6 वर्ष के बच्चों को देखभाल के लिए शिक्षा का प्रबंध करना राज्य सरकार का दायित्व है, तो ये भी कैंसिल। यानी आंसर बनेगा क्या, सभी असत्य मेल है, है ना, तो राइट आंसर यहाँ पे डी बन जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित भारतीय बैंकों में से कौन सा एक राष्ट्रीयकृत बैंक नहीं है, बताइए कौन सा नहीं है। तो इनमें से कोई भी नहीं, सभी राष्ट्रीयकृत बैंक है। आंसर बनेगा राइट आंसर डी। अगला देखिए, पर्यावरणीय कुजनेट्स, पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र पर्यावरणीय क्षति एवं प्रति व्यक्ति जीडीपी के मध्य संबंध दर्शाता है। यह परिवर्तनीय कुजनेट्स वक्र का आकार किस प्रकार का होता है, बताइए किस प्रकार का होता है। तो उल्टा यू आकार का होता है। कैसा होता है, उल्टा यू आकार का होता है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, तो बुल्स एंड बियर्स का संबंध किससे है, बुल्स एंड बियर का संबंध किससे है, तो यह संबंधित है स्टॉक एक्सचेंज से। आंसर बनेगा बी, किससे है, स्टॉक एक्सचेंज से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, कह रहा है इसमें राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय किसे कहते हैं, तो राष्ट्रीय आय कहते हैं उत्पाद लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद। आंसर बनेगा बी।
अगला है 1917 की पहली रूसी क्रांति किस नाम से जाना जाता है? बताइए किस नाम से जाना जाता है? फरवरी की क्रांति के नाम से जानाते हैं। नवंबर 1917 में वोल्वसिक वोल्शेविक की क्रांति हुई थी। इस क्रांति का नेता जो कौन थे? लेनिन थे। और रूसी क्रांति के द्वारा जार का शासन समाप्त होता है और रूसी क्रांति क्रांति के द्वारा प्रथम बार विश्व में मजदूर की सरकार की गठन किया गया था। काल समा, कार्ल मार्क्स जो है समाजवाद के वैज्ञानिक आधार दिया। समाजवाद का प्रायोगिक घर पूर्व सोवियत संघ में हुआ था। रूस गांधी जी द्वारा प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन था? इसका नाम था इंडियन ओपिनियन। क्या नाम था? Indian opinion. यह चार जून 1903 को गांधी जी ने नील नी नस्लीय भेदभाव के विरुद्ध जो है लड़ने और नागरिक अधिकारों की मांग हेतु दक्षिण अफ्रीका में जो है इंडियन ओपिनियन अखबार को शुरू किए थे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि बराबर पहाड़ी की गुफाओं के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? तो कौन सही नहीं है? देखिए कह रहा है क्या है, बराबर पहाड़ी पर कुल चार गुफाएँ हैं, बिल्कुल सही है। कह रहा है तीन गुफाओं के दीवारों पर अशोक के शिलालेख उत्कीर्ण है, ये भी सही है। कह रहा है ये अभिलेख इन गुफाओं की आजीवकों को समर्पित होने का उल्लेख करता है, ये भी बात सही है। यह अभिलेख यह अभिलेख जो है छठी शताब्दी ईसा पूर्व की है, ये बिल्कुल गलत है। तो करेक्ट आंसर हमारा बनेगा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। यह बता दें बहा जो बराबर पहाड़ी की गुफाएँ हैं उत्कीर्ण अभिलेख तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से संबंधित है, छठी नहीं तीसरी से है। अगला देखिए, भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को भूदान आंदोलन बताइए। तो आंसर क्या बनेगा? Right answer C Vinoba Bhave किए थे। राइट आंसर बनेगा विनोबा भावे। भूदान आंदोलन का संबंध विनोबा भावे से रहा है। भूदान आंदोलन में भारी सफलता आंध्र प्रदेश में प्राप्त हुआ था। व्यक्तिगत सत्याग्रह 17 अक्टूबर 1940 को शुरू हुआ। व्यक्तिगत सत्याग्रह में गिरफ्तार किए गए प्रथम व्यक्ति विनोबा भावे थे। दूसरा व्यक्ति कौन के थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। और तीसरे सत्याग्रही ब्रह्मदत्त थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है क्या एक निश्चित तर्क के अनुसार पाँच उन्नीस से संबंधित है, तो तर्क के समान आठ जो है इकतीस से, तो उसी तरह तेरह किससे संबंधित होगा, ये हमें बताना है। तो देखिए पाँच उन्नीस से कैसे संबंधित है, तो पाँच चौका बीस में से एक घटा दीजिए उन्नीस आएगा। आठ आठ इकतीस, आठ चौका बत्तीस में से एक घटा दीजिए, तेरह चौका बावन में से एक घटा दीजिए, आंसर बनेगा इक्यावन, करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। अगला इसमें बताना है कि कौन सा यहाँ पे आएगा हमारा खाली स्थान जो दिया है, कौन सा फिगर बनने वाली है इसमें आगे।
तो इसमें आप देखोगे तो ये इधर के, फिर नीचे, फिर इधर, फिर इधर, मतलब फिर इधर वाला, तो कौन है इधर वाला, बस एक डी है, बी है और एक ए है, सी तो ये भी कैंसिल हो गया। अब देखिए इसमें से क्या बोला जा रहा है कि ये कॉर्नर पे है, तो फिर यहाँ पे गया, फिर यहाँ, फिर यहाँ, तो फिर क्या बीच में आएगा, तो ये बीच में है नहीं, ये भी बीच में है नहीं, ये सीधे बीच में दिख रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ए सीधे होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है क्या कि एक फोटो के देखते हुए अंजलि ने कहा वह मेरे पिता की इकलौता बेटा है, वह मेरे पिता का इकलौता बेटा है। फोटो में दिख रहा है व्यक्ति का अंजलि से क्या संबंध है, भाई होगा उसका। सीधे दिख रहा है कि अंजलि कहा है, अंजलि ने कहा है कि वह मेरे पिता मतलब इनके पिता के इकलौते बेटे, तो ये जब, जब इनके पिते मतलब बेटी हुई तो इकलौते इनका बेटा क्या होंगे, इनके भाई होंगे ना अंजलि के। तो आंसर क्या बनेगा हमारा, करेक्ट आंसर बी, भाई। Select the most appropriate antonym of the given word. क्या है, रिबिलियन। रिबिलियन का हमें एंटोनिम बताना है। इसका मतलब होता है क्या, रिबिलियन मतलब होता है विद्रोह, है ना। तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा बताइएगा, इसका विद्रोह का हो जाएगा लॉयल्टी, क्या हो जाएगा, निष्ठावान। आंसर बनेगा राइट आंसर हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्या कह रहा है कि select the most appropriate meaning of the given item. क्या हमारे पास आइटम दिया है, ऑल आइज। ऑल आइज का मतलब क्या होता है, सभी आंखें। इसका मतलब होता है उत्साहपूर्वक देखना, है ना। तो आंसर क्या बनेगा इसका, right answer watching energically, answer बनेगा correct answer A. Select the most appropriate synonym of the given word. क्या है, कंफ्यूजन। कंफ्यूजन का हमें साइनोनिम बताना है। कंफ्यूजन मतलब होता है उलझन, तो इसका आंसर क्या बनेगा, कॉमन्स। करेक्ट आंसर डी बनेगा। कॉमन्स मीन्स भी वही होता है उलझन। Select the most appropriate option to fill in the blank. क्या है, the angle, the angles are equal, consequently the side are dash, the side are equal, answer A बनेगा। Select the most appropriate word segment for the bold word in the given sentence. क्या है, Pintu has been advised to reduce smoking by his family doctor. तो रिड्यूस के लिए क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे, तो रिड्यूस मतलब कम या घटना होता है, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे क्या, कट डाउन, है ना। आंसर बनेगा D, cut down. Choose the most suitable English translation. क्या है, वे दो दिनों से बीमार हैं, तो इसके लिए क्या यूज़ करेंगे बताइएगा, he has been sick for two days, answer बनेगा option B. Select the most, select the option that can be used as a one word substituted for the given group of word. क्या है, a pieces, a piece of a living tissue और plant that is transplanted surgically.
तो क्या बनेगा इसके लिए, क्या बोलेंगे हम, मतलब कहने का मतलब यहाँ पे क्या होगा कि कमल, कमल बांधना या फिर प्रत्यारोपण करना। तो आंसर क्या बन जाएगा, आंसर बनेगा हमारा ग्राफ्ट, आंसर बनेगा बी। गवर्नमेंट मतलब क्या होता है यहाँ पे, G O U R M E T, gourmet मतलब होता है खाने की शौकीन, है ना। और ग्राइट मतलब क्या होता है, ग्राइट मतलब बिना पैसे के ही किया गया निःशुल्क काम। अगला है ग्रेशियस, ग्रेशियस मीन्स क्या होता है, दयालु। नेक्स्ट कह रहा है select the most appropriate collecting collocating word to fill in the blank. क्या है, collocating word to fill in the blank क्या है, Ram was praised for his dash leadership. बताइए क्या होगा यहाँ पे, तो आंसर बनेगा विजनरी, आंसर बनेगा हमारा राइट आंसर सी विजनरी। मतलब इसका मतलब होता है क्या है, विजनरी लीडरशिप का अर्थ होता है दूरदर्शी नेतृत्व। अगला क्वेश्चन देखिए, अनुच्छेद के निम्नलिखित वाक्यों को सही क्रम में हमें लगाना है। तो देखिए क्या है अनुच्छेद, ऑप्शन बेसिस पे आप लगा सकते हैं यहाँ पे कि पहले ए उठाइए फिर बी फिर सी, ऐसे उठा के आप बना सकते हैं। तो चलिए हम लोग पहले आंसर वाला उठाते हैं ऑप्शन बी को, ठीक है। पहले बोल रहा है कि दमाद, दमोह का इतिहास जो है बहुत प्राचीन है। दमोह का जो है इतिहास क्या है, बहुत ही प्राचीन है। इसके जस्ट बाद क्या आता है कि सिंगापुर में मिले पौराणिक काल के भाषण हथियार इस बात का साक्ष्य है कि यह स्थान करोड़ों साल पहले मानव सभ्यता का पाल, पालन रहा है। इसके जस्ट बात है कि पाँचवीं सदी में यह पाटलिपुत्र के भव्य एवं शक्तिशाली गुप्त साम्राज्य का हिस्सा था। इसके बाद से इसका सबूत जिले के विभिन्न स्थान पर पाए जाने वाले शिलालेख, सिक्के, दुर्ग मंदिर, दुर्गा मंदिर व अन्य वस्तुएं हैं जिनका संबंध किससे, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त और स्कंदगुप्त के शासनकाल से था। तो आंसर क्या बनेगा, आंसर बी हमारा करेक्ट राइट आंसर होगा। सूरदास और नंददास की काव्य रचनाओं की भाषा कौन सी थी, इन लोगों की रचनाओं की भाषा कौन सी थी बताइए। तो आंसर बनेगा राइट आंसर बी, ब्रज भाषा थी। कैसी थी, ब्रज भाषा। अगला क्वेश्चन देखें, कह रहा है कि देख लो साकेत नगरी है, यह यही स्वर्ग से मिलने गगन जा रही है। इस पंक्ति में किस अलंकार का प्रयोग किया, देख लो साकेत नगरी है, यही स्वर्ग से मिलने गगन जा रही है, इसमें कौन सा अलंकार है, तो आंसर बनेगा बी, अतिशयोक्ति अलंकार है। शुद्ध वाक्य का चयन करना है आपको, बताइए इसमें कौन सही वाक्य है। तो आप देखेंगे मैं सारी रात जगता रहा, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला देखिए, शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, इसमें शुद्ध कौन है, बताइए इसमें कौन शुद्ध है। तो आंसर देखिएगा मृत्युंजय, करेक्ट आंसर सी बनेगा। उस्ताद का पर्यायवाची बता दीजिएगा, उस्ताद का पर्यायवाची होगा उपयुक्त सभी, प्रवीण होगा, निपुण होगा, गुरु, सभी होंगे। आंसर डी बनेगा। दिए गए वाक्य के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उसके प्रकार को चिन्हित करना है आपको। जो करे सो भरे, जो करे सो भरे, तो इसके लिए क्या यूज करेंगे, यह मिश्र वाक्य है। कैसा है, मिश्र। आंसर बनेगा सी। अगला क्वेश्चन है कि रेखीय वाक्यांश के लिए एक शब्द का हमें चयन करना है। क्या है, भारतीयों की बुरा दशा देखकर गांधी जी का मन द्रवित हो गया। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पे, दुर्दशा। करेक्ट आंसर बनेगा सी, दुर्दशा। बुरी दशा की जगह पे क्या लिखेंगे, दुर्दशा देखकर गांधी जी का मन जो है द्रवित हो गया। अगला है कि जब उत्तल लेंस 40 सेंटीमीटर दूरी पर वस्तु को रखा जाता है तो उस वस्तु का एक आभासी प्रतिबिंब बनता है, तो लेंस की फोकस दूरी क्या होगी हमें बतानी है। तो लेंस की फोकस दूरी क्या हो जाएगी, लेंस की फोकस दूरी 40 सेंटीमीटर से अधिक हो जाएगी। आंसर बन जाएगा राइट आंसर सी। इसका इमेज टू फॉर्मेशन जैसे होगी, क्यों, क्योंकि इसके जस्ट कहाँ पे बनेगी, पीछे बनेगी, है ना, और बड़ी बनेगी तो इसलिए 40 से अधिक होगी। अगला है कि एक वस्तु पृथ्वी के सतह से चंद्रमा की ओर ले जाई जाती है, इसका भार ऐसे किस स्थान पर शून्य हो जाएगा, किस स्थान पर शून्य हो जाएगा, तो पृथ्वी तथा चंद्रमा के कारण आकर्षण बल के कारण तथा विपरीत होती है। पृथ्वी तथा चंद्रमा के कारण आकर्षण बल बराबर तथा विपरीत होती है। तो आंसर हमारा यहाँ पे बनेगा सी, मतलब कृत्रिम उपग्रह में वस्तु का भार शून्य होता है क्योंकि उपग्रह के वेग के कारण उत्पन्न अभिकेंद्रीय बल पृथ्वी तथा उपग्रह के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल के बराबर होते हैं। आपको पता है भार बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण होता है। पृथ्वी के केंद्र पर जो है वस्तु का भार क्या होता है, शून्य हो जाता है। यदि पृथ्वी का कोणीय वेग सत्रह गुना बढ़ा दिया जाए तो विषुवत रेखा पर वस्तु का भार भी क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि तीन प्रतिरोध दिए हैं, चार दो चार ओम को श्रृंखलाबद्ध एवं समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है, तो संयोजन का जो समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा ये आपको बताना है।
तो चलिए हम लोग बना के देखते हैं क्या आंसर आ रहा है इसकी। यहाँ पे दे रखा है कि हमारे पास पहले तो हमें श्रृंखलाबद्ध करना है, ठीक है। तो तीनों को ऐड कर दीजिए, चार दो छः, यहाँ पे आठ दो दस, सीधे कितना आ गया, दस ओम आ गया, ठीक है, श्रृंखलाबद्ध। अब समानांतर में जोड़िए तो एक बट्टे चार प्लस एक बट्टे दो प्लस एक बट्टे चार, एलसीएम हो जाएगा चार, एक प्लस दो प्लस एक कितने हो जाएंगे, चार बट्टे चार, यानी आ कितना गया, एक ओम आ गया, ठीक है। कैसा, तो समानांतर श्रेणी में जोड़े थे तब। अब देखिए प्रतिरोध जो है किसी चालक तार की लंबाई एवं उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, करता है ना। तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा बताइएगा, एक आया दस और एक आया एक, तो आंसर क्या बन गया, राइट आंसर हमारा ए बन गया। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है विराम अवस्था में स्थित एक पिंड जब एकाएक बहुत से टुकड़ों में बढ़ जाता है तो फटने से बने टुकड़ों के संवेग का योगफल क्या होगा, तो ये क्या होगा, तो यह होगा शून्य। आंसर बनेगा ये क्या हो जाएगा, शून्य होगा। आपको पता है कि प्रारंभिक अवस्था में बम का द्रव्यमान गुणे वेग बराबर टुकड़ों का कुल संवेग का योगफल होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, तो कह रहा है एक ट्रांसफार्मर प्रयोग किया जाता है, कैसे प्रयोग किया जाता है बताइए। एक ट्रांसफार्मर को प्रयोग किया जाता है पर्याप्त प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त करने में, आंसर बनेगा बी, पर्याप्त प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त को करने में। केवल एसी को परिवर्तित करता है कौन, ट्रांसफर। यह डीसी में कार्य नहीं करता है, यह स्थैतिक तंत्र है, इसकी क्षमता जो अंठानवे प्रतिशत तक होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है क्या कि दो प्रोटॉन परस्पर एक गुने दस के पावर माइनस दस सेंटीमीटर की दूरी पर है, है ना, तो उन पर जो क्रियाशील बल क्या है ये हमें बतानी है। तो वो कौन सी क्रियाशील बल है इसमें, तो आप देखोगे प्रोटॉन के आवेश, आवेश वैसे होती कितनी है, पॉजिटिव में होती है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होती है ना, पॉजिटिव में रहेगी, और निगेटिव में रहती तो वो क्या होती है, वो इलेक्ट्रॉन की वैल्यू होती। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बन जाएगा, करेक्ट आंसर कूलम बल तथा गुरुत्वाकर्षण बल, करेक्ट आंसर हमारा सी बनेगा यहाँ पे। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग, कह रहा है कि जब किसी चुंबक को किसी कुंडली के पास ले जाया जाता है तो यह कुंडली में एक प्रेरित धारा उत्पन्न करता है। प्रेरित धारा के परिणाम को बढ़ाने के लिए इनमें से किस विधि का उपयोग किया जा सकता है, किस विधि का उपयोग किया जा सकता है बताइए। आंसर बनेगा हमारा राइट आंसर देखेंगे तो कुंडली में फेरों की संख्या में वृद्धि करना, ये बात सही है। दूसरा है चुंबक की गति में वृद्धि करना, ये भी करेक्ट। कुंडली के तार के प्रतिरोध में वृद्धि नहीं, बिल्कुल नहीं। तो आंसर हमारा ए आ गया, ए और दो दोनों होगा करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला देखिएगा कि एक लड़का एक लेंस का उपयोग करके एक दूरस्थ वस्तु का एक स्पष्ट प्रतिबिंब एक पर्दे पर फोकस करता है। लेंस और पर्दे के बीच की दूरी लगभग किसके बराबर होगी यह हमें बतानी है। तो किसके बीच में होगी यह? तो आपको पता है यह किसके बीच होगी। लेंस और पर्दे के बीच की दूरी लगभग एफ के बराबर होती है। दूरस्थ वस्तु अतः वस्तु जो है संभवतः अनंत पर है। अनंत पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पे बनती है? फोकस पे बनती है, तो इसलिए आंसर बनेगा बी। अमोनिया गैस किस प्रकार की होती है? अमोनिया गैस जो होती है रंगहीन, आंसर बनेगा डी। कैसी होती है? रंगहीन होती है। अमोनिया नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का यौगिक है। इसका सूत्र होता क्या है? एन एच थ्री होता है। अमोनिया का एन एच थ्री होता है। यह तीक्ष्ण गंध वाली रंगहीन गैस है और यह हवा में हल्की होती है। हवा से क्या होती है? हल्की होती है। इसका वाष्प घनत्व पता है कितना होता है? 8.5 होता है। यह जल में अति विलय है। प्रयोगशाला में जो है अमोनिया क्लोराइड तथा बुझे हुए सूक्ष्म चूने के मिश्रण को गर्म करके इसे प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग तो गुजरात विजय पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी की यादगार में अकबर ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण किया था? तो बुलंद दरवाजा का निर्माण किया था। आंसर बनेगा बी, बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा का निर्माण कार्य गुजरात विजय पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी में किया था। अकबर ने मुजफ्फर शाह तृतीय को पराजित कर गुजरात पर विजय प्राप्त किया। गुजरात में अकबर ने प्रथम बार समुद्र को देखा था। मालवा के शासक बाज बहादुर को भी पराजित किया था। बाज बहादुर और उनकी पत्नी रूपमती नृत्य और संगीत में निपुण थे। जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां द्वारा दिल्ली में करवाया गया। अगला है विंसेंट स्मिथ ने भारत का नेपोलियन किसे कहा है? भारत का नेपोलियन किसे कहा है? तो समुद्रगुप्त को कहा है। आंसर बनेगा डी, समुद्रगुप्त। पंजाब का नेपोलियन महाराजा रणजीत सिंह को कहा गया है। ईरान का नेपोलियन नादिर शाह को कहा जाता है। अगला है R P R R P का संबंध किस क्षेत्र से है? तो यह किस क्षेत्र से है बता दीजिएगा। तो यह आपदा प्रबंधन से है। आंसर बनेगा हमारा डी, राइट आंसर होगा डी, आपदा प्रबंधन। देखिए इसका मतलब होता क्या है, पी आर आर पी का अर्थ होता है preparedness, response and relief, recovery and rehabilitation and prevention. आगे देखेंगे हम लोग तो सुभाष चंद्र बोस ने निकोबार द्वीप को, निकोबार द्वीप को क्या नाम दिया था? क्या नाम दिए थे? तो उसका नाम दिए थे स्वराज द्वीप। आंसर बनेगा बी, स्वराज द्वीप नाम दिए थे। सुभाष चंद्र बोस ने अंडमान द्वीप का नाम शाहिद द्वीप, शाहिद द्वीप रखा था। क्या नाम रखा था? शाहिद द्वीप रखा था। नवंबर उन्नीस सौ तिरालीस में जापान के सरकार ने अंडमान निकोबार द्वीप सुभाष चंद्र बोस को सौंपा था। अप्रैल 1944 में भारत की मुख्य भूमि पर जो है आज़ाद हिंद फौज I N A द्वारा सर्वप्रथम माईरांग नगर वर्तमान मणिपुर में है अपना झंडा फहराया था। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान नाजी जर्मनी में फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी।
अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, तो भारतीय वन अधिनियम पारित हुआ था कब? तो यह पारित हुआ था अठारह सौ पैंसठ में। आंसर बनेगा अभी अठारह सौ पैंसठ। भारत में चौबीस प्रतिशत से अधिक वन क्षेत्र का वर्तमान वर्तमान में है। वन क्षेत्र जो है उन्नीस सौ चौरानवे, अठारह सौ चौरानवे में बनाया गया था वन नीति। भारत में सबसे अधिक वन क्षेत्रफल किस राज्य में? मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि न्यायिक पूर्वावलोकन की व्यवस्था है। न्यायिक पूर्वावलोकन की व्यवस्था कैसी है बताइए, किसमें है? तो आंसर बनेगा सी, भारत और यूएसए में है। आंसर सी बनेगा। यूएसए में सर्वप्रथम कब? 1803 में न्यायिक समीक्षा का अवधारणा किया गया। भारत, भारतीय संविधान में न्यायिक पूर्वावलोकन उच्चतम न्यायालय की शक्ति यूएसए से लिया गया है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह, बत्तीस और दो सौ छब्बीस आदि से जो है उच्चतम और उच्च न्यायालय के न्यायिक पूर्वावलोकन की शक्ति का प्रमाण मिलता है। अगला है, निम्नलिखित में से किसने नौकरशाही को महाद्वीपीय उपद्रव बताया है? उपद्रव बताया है तो आंसर बनेगा हमारा B, Thomas Thomas Carlyle Thomas Carlyle बताए हैं। उन्नीसवीं शताब्दी उन्नीसवीं शताब्दी के ब्रिटिश लेखक ने अक्सर महाद्वीपीय उपद्रव के रूप में नौकरशाही को लोकतांत्रिक, लोकतंत्र प्रतिरोधी के रूप में इंगित किया है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर थे। जी बी मावलंकर उनको बोल सकते हैं शॉर्ट में। आंसर बनेगा राइट आंसर बी। प्रथम लोकसभा का गठन कब होता है? उन्नीस सौ बावन में किया गया। लोकसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष मीरा कुमार था, मीरा कुमार थी। और लोकसभा में दूसरी महिला अध्यक्ष सुमित्रा महाजन। भारत के प्रथम दलित speaker G M C Balayogi थे। भारत के सबसे युवा speaker G M C Balayogi ही थे। और लोकसभा में वर्तमान में स्पीकर ओम बिरला है। फिर से अठारहवीं जो अभी लोकसभा हुई है उसमें भी उन्हीं को चुना गया है। संविधान के अनुच्छेद तिरानवे नाइन्टी थ्री में लोकसभा अध्यक्ष और उप उपाध्यक्ष पद का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होंगे? कितने अवधि के अंदर में? तो वो हो जाएगा छः माह के अंदर में। आंसर बन जाएगा सी यहाँ पे। घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? क्या प्रभाव पड़ता है? तो मुद्रा आपूर्ति में बढ़ोतरी होती है। आंसर क्या बनेगा सी, मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ता का अधिकार क्या है? उपभोक्ता का अधिकार क्या है बताइए।
तो आंसर क्या बनेगा हमारा? राइट आंसर डी बनेगा सभी। निवारण प्राप्ति का अधिकार, सूचना का अधिकार, चयन का अधिकार। तो आंसर बनेगा राइट आंसर डी। अगला है, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है। भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है, यह आधारित है मिश्रित अर्थव्यवस्था पे। आंसर बनेगा डी, मिश्रित अर्थव्यवस्था। अगला है, निम्नलिखित नदियों को ध्यान में रखते हुए कावेरी नदी की सहायक नदियों की पहचान हमें करना है। तो कौन कौन है बता दीजिए। तो यह जो है आपका अमरावती है, भवानी है और हेमावती है। तो आंसर बनेगा राइट आंसर बी। दूध गंगा नहीं है, दूध गंगा तो कृष्णा की नदी, कृष्णा नदी की सहायक है। दूध गंगा हो गया, भीमा, पंचगंगा, तुंगभद्रा, मूसा, कोयना, ये सब जो है कृष्णा नदी की सहायक है। अगला है, दिए गए व्यंजन को हमें सरल करना है। तो बहुत ही ये सरल ही है क्वेश्चन ये दोस्तों, सिंप्लीफिकेशन है। तो ये देखो, सबसे पहले ये रेकरिंग वाला हमें करना है, मतलब आठ में से तीन को घटा देना है, सबसे पहले पाँच है ना। और ये जो मिड ब्रैकेट है इसका यूज़ पहले करना है हमें। जब पाँच आ गया तो ये क्या आ गया हमारा माइनस में पाँच और माइनस में दो है, माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस माइनस सेवन हो जाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे हम ये स्मॉल ब्रैकेट का यूज़ करेंगे, माइनस माइनस प्लस टू का यूज़ करेंगे, यहाँ पे गुना करेंगे तो टू ही होगा। फिर ये मिडिल ब्रैकेट का वर्क होगा, फिर इसका ब्रैकेट हटाएंगे हम लोग माइनस माइनस प्लस करके। उसके बाद ये जो दोनों कैलकुलेशन होंगे ये दोनों को हम ऐड कर देंगे लास्टली, है ना। इस दोनों को ऐड करने के बाद जो है हमारा जो आएगा उसमें से इकहत्तर में से घटा देंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगी, तो करेक्ट आंसर आपके पास आ जाएंगे सेवेंटी वन। ओके, अगला देखिए, कह रहा है कि एक पुलिसकर्मी 108 मीटर की दूरी से एक चोर को देखता है, चोर भागने लगता है और पुलिसकर्मी उसका पीछा करता है। यदि चोर और पुलिस कर्मी की चाल क्रमशः 21 किलोमीटर प्रति घंटा और 23 किलोमीटर प्रति घंटा है तो पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर को कितने किलोमीटर दूर भागना होगा। तो चलिए हम लोग बनाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ऐसा ही लॉजिकली क्वेश्चन आएगी आपको, ठीक है। तो सापेक्ष चाल क्या हो जाएगा, पहले तेईस में से हम इक्कीस घटा लेंगे, कितना आ गया दो, दो किलोमीटर आ गया। हमें क्या चीज़ में करना है, तो हमें मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है। तो इस दो को आप पाँच बट्टे अठारह से गुना कर दीजिए, काटिए नौ, यानी कितना आ गया पाँच बट्टे नौ हमारा आ गया मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब चोर को पकड़ने में लगा समय कितना है, एक सौ आठ मीटर को पकड़ना है, बट्टे ये कर देंगे पाँच और ऊपर नौ चला जाएगा, तो गुना करोगे तो कितना आ जाएगा ये एक सौ चौरानवे दशमलव चार सेकेंड का यूज़ होगा, ठीक है। क्योंकि ये हमारा डिस्टेंस था, ये हमारे पास स्पीड, तो हमारा टाइम निकल गया इतना सेकेंड। अब चोर द्वारा भागी गई दूरी कितनी है, तो चोर द्वारा भागी गई दूरी इक्कीस के रफ्तार से भाग रहा था, पाँच बट्टे अठारह से, इससे मीटर पर सेकंड में चेंज कर लीजिए, तीन सत्ते तीन छक्के पैंतीस बट्टे छः से और भी छोटा कर सकते हैं, पैंतीस बट्टे जो छः है, इसी को ना भागने में इतना समय लिया है, कितना? One ninety four point four. तो इसको काटिए इससे तो कितना आ जाएगा? लगभग ग्यारह सौ चौंतीस मीटर आ जाएगा, इतना डिस्टेंस वो भागा है दौड़ने से पहले, मतलब पकड़ाने से पहले। तो आंसर क्या बनेगा? ग्यारह सौ चौंतीस मीटर, आंसर सी बनेगा। कह रहा है समान धारिता क्षमता वाले दो पात्र दूध और पानी के मिश्रण से भरे हुए, पहले पात्र में दूध और पानी का मिश्रण कितना है? तीन ग्यारह है, और दूसरे पात्र में जो है अनुपात नौ अनुपात ग्यारह है। यदि दोनों अनुपातों में, यदि दोनों मिश्रणों को एक पात्र में मिलाया जाता है तो परिणामी मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा, ये हमें बतानी होगी। तो चलिए हम लोग निकाल के देखते हैं क्या आ रहा है इसमें आंसर। पहला पात्र में दूध और पानी का अनुपात कितना है? तीन बट्टे तीन और ग्यारह आठ कर देंगे कितना होगा? ये ग्यारह और तीन तो चौदह टोटल, ठीक है। तो ये तीन बट्टे चौदह आ गया हमारा, ठीक। ये क्या है? पहले पात्र में दूध की मात्रा और पानी की मात्रा कितनी हो जाएगी? तो ग्यारह बट्टे चौदह, ये लिखो मिल्क और ये लिखो वाटर पहले पात्र में, ठीक है। और दूसरे पात्र में आप देखोगे क्या है, तो दूसरे पात्र में नौ बट्टे नौ, नौ इस टू इलेवन है, तो नौ और इलेवन जोड़ दोगे तो बीस, ये हमारा क्या है? मिल्क का दूसरे पात्र में, और eleven is to eleven by twenty ये वाटर का दूसरे पात्र में। तो परिणामी मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या हो जाएगा? तो हम दोनों अनुपातों को जोड़ देंगे, जो तीन बटा चौदह पहले था मिल्क और ये नौ बटा बीस जोड़ देंगे, और इक्वल ये जो दूसरे में आया है वाटर और वो पहले वाला वाटर को जोड़ देंगे ग्यारह बटे चौदह, तो जोड़ी तीन बटे चौदह प्लस नौ बटे बीस को हम लोग रेशियो में देखते हैं, ग्यारह बटे चौदह प्लस ग्यारह बटे बीस। अब यहाँ से एलसीएम लेके बना दीजिए इसे, कितना हो जाएगा ये? एक सौ चालीस, एक सौ चालीस पे बनाओगे आप तो ये तीस और प्लस तिरसठ, ये रेशियो रखते हैं हम लोग, तो ये एक सौ दस प्लस सतहत्तर, क्यों? क्योंकि एलसीएम हमारा एक सौ चालीस होगा इसका। अब देखो एक सौ चालीस, एक सौ चालीस तो यूं ही कट गई क्या। अब इस दोनों को देखो क्या आ रही है, साठ और तिरसठ को जोड़ोगे तो नाइन्टी थ्री, और इसे ऐड करोगे एक सौ दस और सतहत्तर को आ जाएंगे वन एट्टी सेवन। अब इसे आप डिविजिबल करके देखो क्या कट रही है, और तो नहीं, नहीं कट रही है, यानी कितनी आ गई तिरानवे और वन एट्टी सेवन। तो आंसर बनेगा हमारा option number A. A B C club में अट्ठासी प्रतिशत सदस्य पुरुष है और बारह प्रतिशत सदस्य महिला। यदि पुरुष, यदि पुरुषों की औसत आयु पच्चीस वर्ष और महिलाओं की औसत आयु पचास वर्ष है तो सबसे, तो सभी सदस्य की औसत आयु कितनी होगी हमें बतानी होगी। तो माना क्लब में कुल सदस्य कितने हैं? सौ हैं। तो चलिए हम लोग सौ ले लेते हैं। टोटल मेंबर कितने हैं? सौ है, और पुरुषों की संख्या इसमें एट्टी एट है, तो महिला कितनी हो जाएंगी? बारह, ठीक है। ये मेल है तो ये फीमेल कितने हो जाएंगे? बारह। और सभी सदस्यों की औसत कितनी हो जाएंगे? तो एट्टी एट मेल कितने हैं? पच्चीस, ठीक है, और प्लस बारह वाले कितने हैं तो पचास वर्ष के, बटे टोटल कितने हो जाएंगे तो सौ है टोटल, मल्टीपल करिए कितने आ जाएंगे, ये बाईस सौ हो जाएगा, प्लस बारह पच्चीस साठ, ये छः सौ होगा बट्टे सौ, बाईस छः ये जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा दो हज़ार आठ सौ बट्टे सौ, दो हज़ार आठ सौ बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यानी कितने हो जाएंगे अट्ठाईस वर्ष जो है औसत आयु आ गई। तो आंसर बन गया हमारा ऑप्शन नंबर डी दिख रहा है अट्ठाईस। नेक्स्ट देखोगे आप, कह रहा है एक व्यक्ति की आय में पहले पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि, बाद में पच्चीस प्रतिशत कमी, तो नई आय जो है मूल आय का कितना प्रतिशत है ये हमें बतानी है। तो आइए हम लोग निकालते हैं कितनी है। पहले क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है, तो हम सपोज करते सौ है, इसमें वृद्धि हो रहा है एक सौ पच्चीस बट्टे सौ करेंगे, फिर क्या हो रहा है घट रहा है पच्चीस तो पचहत्तर हो जाएगा बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करिए, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस दिया पचहत्तर, और कटेगा क्या एक सौ पच्चीस गुने तीन कर दीजिए बट्टे चार, एक सौ पच्चीस गुने तीन करोगे तो आप कितने हो जाएंगे, तो ये टो तीन करोगे तो टोटल आ जाएंगे आपके ninety three point seven five, ninety three point seven five आएंगे। और नाइन्टी थ्री सेवन पॉइंट का हमें पूरा परसेंटेज निकालना है, तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड और इसे हटाओगे तो ये हंड्रेड, यानी ये और ये कैंसिल, हमारा क्या आ गया नाइन्टी थ्री सेवेंटी फाइव ही रहने देते हैं, आखिर वो हटाए तो फिर से तो इतना ही रह गई ना हमारे पास। ओके, तो इसका जो है ninety three point seven five जो है हमारा, इसे फ्रैक्शन में हम करते हैं तो कितना हो जाए नाइन्टी थ्री सही थ्री बाई फोर। तो देखिए कौन सा है हमारा फ्रैक्शन में नाइन्टी थ्री सही three by four, right answer D है। अगला देखिए कह रहा है क्या, यदि वृत्त की परिधि क्या कह रहा है छः आठ है, है ना, तो बिंदु हो तो त्रिज्या दस है, तो केंद्र का निर्देशांक क्या होगा हमें बताना है। तो केंद्र का निर्देशांक निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए क्या, तो छः माइनस जीरो मतलब क्या होना चाहिए, छः माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस आठ माइनस जीरो का होल स्क्वायर, यही ना होता है, इक्वल कितना दिया है दस। चलिए छः में से जीरो घटाइए, छः मतलब छत्तीस हो जाएगा, प्लस ये करिएगा चौंसठ होगा, इक्वल दस, इस दोनों को ऐड करिए कितना हो जाएगा सौ, सौ का क्या होता है दस, दस इक्वल दस आ गया हमारे, है ना। तो क्या केंद्र का निर्देशांक क्या आ गया हमारा जीरो जीरो आ गया ना, तो आंसर क्या बन गया राइट आंसर बी, यही रखे तभी तो दस आया ना। अगला देखिए कह रहा है कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करे जिसके भुजाएं की लंबाई आठ, दस और बारह सेंटीमीटर है। तो आइए हम लोग क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, इसका क्या हो जाएगा, ये निकालना आपको हीरोन्स फार्मूला पे यूज करके बनाना है, ठीक है। तो आइए हम लोग इसके बनाते हैं।
पहले तो हमें अर्ध परिमाप निकालना होगा, तो एस इक्वल क्या होगा, सभी का योग आठ, दस और बारह का सभी का योग कितना हो जाएगा तीस, तीस बट्टे दो करना होता है तो पंद्रह आ गया एस। अब हेरोन्स फार्मूला यूज़ करोगे तो आप क्या होता है, S into S minus A into S minus B into S minus C, यही ना होता है। तो ये तीनों का योग था हमारा तीस, तो एस, एस कितना आ गया पंद्रह, और गुणे पंद्रह में से आप ए आठ घटा दोगे तो सात, पंद्रह में से आप दस घटा दोगे तो पाँच, पंद्रह में से आप बारह घटा दोगे तो कितना तीन, ये बचेगा हमारा अंडर रूट में, ठीक है। अब इसे आगे कैलकुलेट करो तो कितने हो जाएंगे, ये पंद्रह और ये पंद्रह, तो दो हैं तो एक बाहर निकल गए, अंदर क्या बच गया सेवन, यानी पंद्रह रूट सेवन हमारा सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ गया एरिया। तो राइट आंसर कौन सी बन जाएगी हमारी, ऑप्शन नंबर बी बन जाएगी। अगला देखिए, एक समचतुर्भुज के आकार वाले मैदान का क्षेत्रफल हेक्टेयर में क्या है जिसकी भुजा 146 मीटर है और उसका विकर्ण एक सौ बानवे मीटर है। तो आइए हम लोग बनाते हैं, समचतुर्भुज के आकार वाला मैदान है हमारा, ठीक है। देखिए आपको जस्ट पता है ना, डी वन का whole square plus D one का डी टू का whole square, diagonal one plus diagonal two का होल स्क्वायर इक्वल क्या होता है फोर इंटू ए स्क्वायर। क्यों? क्योंकि हमारा वर्ग के विकर्ण के बराबर है यहाँ पे, तो डी वन, डी वन कितना है एक सौ बानवे का होल स्क्वायर कर दो प्लस डी टू तो हमें फाइंड ही करनी है, इसका whole square equal four into one forty six, यही ना दी हुई है वन फोर्टी सिक्स का होल स्क्वायर। तो डी टू ये स्क्वायर नहीं है, डी टू है इसका वैल्यू, डी टू का होल स्क्वायर भी है, डी टू का होल स्क्वायर इक्वल कितने हो जाएंगे ये वन फोर्टी सिक्स का होल स्क्वायर कर दोगे तो ये आपके हो जाएंगे टोटल, और मल्टीपल बाई फोर कर दोगे तो eighty five thousand two hundred and sixty four में से कितना घटा दोगे, इसका होल स्क्वायर कर दोगे तो आप क्या आ जाएंगे three six eight six four, है ना। इसको घटा दो तो कितने आ जाएंगे आपके जीरो जीरो फोर, इसमें घटा दोगे तो कितने आ जाएंगे टोटल फोर एट, है ना। तो कितने आ गए हमारे अड़तालीस हज़ार चार सौ। इस अड़तालीस हज़ार चार सौ का स्क्वायर रूट निकालोगे तो चार सौ चौरासी का क्या होता है बाईस होता है, और एक जीरो ले लो, यानी डी टू कितना आ गया हमारे पास दो सौ बीस मीटर आ गया। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है आपको पता है, वन बटे two D one into D two होता है, एक बट्टे दो डी वन कितना है हमारा, डी वन जो है एक सौ बानवे गुने दूसरा क्या है दो सौ बीस, काटिए इसको वन वन जीरो, एक सौ बानवे और एक सौ दस में गुणा करोगे तो आप कितने आ जाएंगे हमें फाइंड करना है हेक्टेयर में, और हेक्टेयर के लिए हमें दस हज़ार से डिवाइड करना होता है। दस हज़ार से डिवाइड कर दो तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, अभी तीन जीरो है तो इसको गुणा करके आप थाउजेंड से डिवाइड कर दो तो गुना करोगे तो कितना आ जाएगा टू वन वन टू। हमें थाउजेंड से अभी डिविजिबल करना है तो कितना पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा two point one one two hectare. तो आंसर क्या बनेगा दो दशमलव एक एक दो। ऑप्शन नंबर कौन सा है हमारा, राइट आंसर डी है। अगला देखोगे तो फेन प्लावन विधि किस खनिज की सांद्रता बढ़ाने के लिए प्रयोग किया जा सकता है? तो आंसर बनेगा चैल्कोपाइराइट। चैल्कोपाइराइट आंसर ए बनेगा चैल्कोपाइराइट। हेमाटाइट अयस्क है किसका, F E two O three ferrous oxide की है। और यह जो है यह किसका है, ये जो है सूत्र, इसका सूत्र होता क्या है, तो इसका सूत्र होता है C U F E S four S two होता है, C U F E S two होता है। यह कॉपर का अयस्क है, किसका है, कॉपर का अयस्क है। अगला क्वेश्चन देखोगे तो गहरे समुद्री गोताखोरों द्वारा कृत्रिम श्वास के लिए उपयुक्त की जाने वाला मिश्रण कौन सा है? तो वह मिश्रण जो है हीलियम प्लस ऑक्सीजन, आंसर बनेगा B, helium plus oxygen gas. अगला प्रश्न है कि अक्रिय गैसों का परमाणुीयता क्या होती है? अक्रिय गैस का क्या होता है? तो आंसर बनेगा हमारा ए, एक होता है। कितना होता है? एक होता है। अगला प्रश्न देखिए, अक्रिय गैस कौन कौन होते हैं आपको पता ही होना चाहिए। इसके नाम कौन कौन है? तो हीलियम है, नियोन है, आर्गन है, क्रिप्टॉन है, जेनॉन है, रेडॉन है, है ना। ये सभी क्या है? तो ये सभी अक्रिय गैसें हैं। आवर्त सारणी दूसरे के ए में तत्व क्या कहलाते हैं? दूसरा ए में जो आवर्त सारणी में, तो उसमें तत्व क्या कहलाएंगे? वो तत्व कहलाएंगे आपको क्षारीय मृद धातु कहलाएंगे। तो आंसर बनेगा राइट आंसर सी होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा निम्नलिखित में से किसका उपयोग आग बुझाने के लिए किया जाता है? बताइए किसका उपयोग किया जाता है? सी सी एल फोर का। किसका करते हैं? सी सी एल फोर का उपयोग करते हैं हम लोग आग बुझाने के लिए। अगला क्वेश्चन देखोगे तो ब्लीचिंग पाउडर बनाने में शामिल सही रासायनिक अभिक्रिया का हमें पहचान करना है। तो आइए हम लोग सही रासायनिक अभिक्रिया पहचान करते हैं। तो आप देखोगे तो सही यहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया है सी ए ओ एच का whole twice plus C L two, ये बनाएगा C A O C L two plus H two O बनाएगा, है ना। ब्लीचिंग पाउडर को कैल्शियम ऑक्साइड क्लोराइड कहा जाता है। यह एक पीले सफ़ेद रंग का कैल्शियम का ऑक्साइड क्लोराइड चूर्ण होता है। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? राइट आंसर डी बन जाएगा।
डोबेराइनर के त्रिक की उपलब्धि क्या थी? क्या थी इनका? तो तत्वों के गुण धर्म, तत्वों के गुण धर्मों को परमाणु द्रव्यमान के साथ जोड़ने का पहला प्रयास था इनका, है ना। तो इनके द्वारा जो एलिमेंट्स दिखाया गया था वो आठ तत्वों का जो है प्रथम तत्व के गुण के समान था, जैसे lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, फिर आता था sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, है ना, ये सब इनका था। न्यूलैंड्स के आवर्त सारणी महत्तम जो है कैल्शियम तक पालन करता है न्यूलैंड्स का। हमने जो अभी बताया है लिथियम, बेरिलियम, बोरान, कार्बन, ये सभी जो है ये न्यूलैंड्स के अकॉर्डिंग ही हमने बताया है। आंसर तो यहाँ भी बनेगा। अगला देखिए, साइक्लोहेक्सेन में कितने सी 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 बंध हैं और कितने जो है सी एच बंध होते हैं, इस प्रकार जो है कुल कितने सहसंयोजी बंधन होते हैं? तो कुल कितने हो जाएंगे इसमें? कुल जो है सहसंयोजी इसमें टोटल दो, बारह और अट्ठारह हो जाएंगे। करेक्ट आंसर बनेगा, राइट आंसर हमारा डी। टोटल इसमें इस प्रकार जो है कुल अट्ठारह सहसंयोजी बंधन पाए जाते हैं। रासायनिक सूत्र क्या होगा इसका? C six H twelve, C six H twelve होगा। अगला है टेरिडोफाइटा समूह के पौधे में क्या नहीं पाए जाते हैं? क्या नहीं पाए जाते हैं? तो इसमें नहीं पाए जाते हैं फूल। टेरिडोफाइटा में जो है फूल नहीं पाए जाते हैं। टेरिडोफाइटा एक और पुष्प और बीज उत्पादक ब्रायोफाइटा से और दूसरी ओर पुष्प और बीज न उत्पन्न करने वाला जल में पौधा मॉसों से अलग होती है। टेरिडोफाइटा फर्न और फर्न किस्म के पौधे होते हैं, है ना, पत्तियों तरह होती है। टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा ही कोयला क्षेत्र की उत्पत्ति के कारण होता है। टेरिडोफाइटा जो है पादप सुविकसित संवहन तंत्र युक्त जो है क्रिप्टोग्रास है। अगला देखोगे तो भौगोलिक दृष्टि से भारत का अक्षांशीय विस्तार जो है क्या है, ये आपको बताना है। तो क्या है बताओ? देखोगे आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेकर के सैंतीस डिग्री छः मिनट नॉर्थ के बीच में है, है ना। ये भारत का जो है भौगोलिक दृष्टि। आंसर बनेगा राइट आंसर सी। अगला क्या है, हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश में है? हम्बनटोटा बताइए किस देश में है? तो आंसर बनेगा राइट आंसर हमारा सी, श्रीलंका में है। किसमें है? श्रीलंका। और भी आपके प्रमुख बंदरगाह जैसे त्रिकोमाली या फिर कोलंबो, ये तो नाम से ही प्रकट हो रहा है, हम्बनटोटा ये सब श्रीलंका में। लेकिन चाबहार बताइए, चाबहार जो है आपको बता देते हैं कहाँ पे है, ईरान में है। चाबहार कहाँ पे है? ईरान में है। कराची नाम से पता चल रहा है ये पाकिस्तान में है ना। ग्वादर बंदरगाह बताइए तो ये भी पाकिस्तान में है। कासिम यह भी पाकिस्तान में। सितवे बंदरगाह तो यह म्यांमार में है। सितवे कहाँ पे है? म्यांमार में है, है ना।
सितवे जो है म्यांमार में है। और बताइए सवांग, सवांग कहाँ पे है? तो इंडोनेशिया में है। सवांग जो बंदरगाह इंडोनेशिया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बोल क्या रहा है, चूखा जल परियोजना किस देश में स्थित है? चूखा, चूखा जल परियोजना बताइए कहाँ पे? भूटान में है। आंसर बनेगा डी, भूटान। फुगाटो नाम से पता चल रहा है, फुगाटो करनाली, तामाकोसी और अरुण, ये तीन हमने अभी तक जल विद्युत परियोजना बोला। कौन कौन? फुगाटो करनाली, तामाकोसी और अरुण, तीन। ये किस देश में है? तो ये नेपाल में है तीनों, ठीक है। सलमा बांध और सहतूत बांध यह किस देश में है? तो अफगानिस्तान में है। दिबांग बांध कहाँ पे है? तो बांग्लादेश में है। दिबांग कहाँ पे है? बांग्लादेश। विक्टोरिया या फिर एक और है कोटमाले, ये कहाँ पे है? तो कोटमाले ये श्रीलंका में है, कोटमाले और विक्टोरिया जल विद्युत परियोजना, ठीक है। अगला देखिए, बिहार में अंतरप्रदेशी अंतर्देशीय प्राधिकार एन आई एन आई का क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ अवस्थित है? कहाँ पर है? पटना में है। आंसर बनेगा C, Patna. N I N I का पूर्ण रूप होता क्या है? नेशनल इनलैंड नेविगेशन इंस्टीट्यूट होता है। एन आई एन आई की स्थापना 2004 में भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के द्वारा किया गया था। अब देखिए, जो जलमार्ग प्राधिकरण था आई डब्ल्यू ए आई, इसका मतलब क्या होता है? आई डब्ल्यू ए आई का मतलब होता है, इसका पूर्ण रूप inland waterway authority of India होती है। इसकी स्थापना कब होता है? इसका स्थापना 1986 को होती है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर नोएडा में स्थित है, नई दिल्ली में। भारत में कुल नागाम्य की लंबाई कितनी है? 14,500 किलोमीटर है। निम्नलिखित में कौन सर्वोच्च कोटि का कोयला है बताइए। आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर बी एंथ्रासाइट है। इसमें 90% से अधिक कार्बन इसमें पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन जो है सही नहीं है? एक कथन जो सही नहीं है वो कौन है? तो भारत में गुजरात में सबसे बड़ा समुद्र तट है, ये बिल्कुल सही है। भारत में जोग जलप्रपात उच्चतम जलप्रपात है, बिल्कुल नहीं। भारत का मरीन, भारत का मरीना समुद्र तट तमिलनाडु में स्थित है, बिल्कुल सही। भारत का सबसे छोटा समुद्र तट गोवा राज्य का है, बिल्कुल सही। यानी करेक्ट आंसर हमारा आ गया ऑप्शन नंबर बी। आंसर क्या आ गया हमारा? राइट आंसर बी हो गया। जलप्रपात जो है उच्चतम यहाँ पे क्या दिया है? जोग जलप्रपात। जोग जलप्रपात या गरसोप्पा को महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहा जाता है। यह कर्नाटक राज्य साबरमती नदी पर स्थित है। उसकी ऊंचाई जो है लगभग कितना है? दो सौ तिरपन मीटर है। कुंचिकल भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, है ना, जिसकी 455 मीटर है और ये दो सौ तिरपन है जोग जलप्रपात। तो इससे ज़्यादा बड़ा ऊंचा कौन है? कुंचिकल। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है पुस्तक I do heart I do, I do heart I do के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं रघुराम जी राजन। रघुराम जी राजन है। यह भारत के पूर्व आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं।
अगला है संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ है बताइएगा। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय, तो आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर डी, न्यूयॉर्क में है संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय। अगला क्वेश्चन क्या है? 24 अक्टूबर को यूएनओ दिवस मनाते हैं। हाल ही में हिम तेंदुआ को कितने राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया गया है? किसने जो है राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? तो कौन सा देश है? यह देश है किर्गिस्तान। हिम तेंदुआ को राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है किर्गिस्तान ने। हाल ही में एशियाई विकास बैंक एडीबी ने भारत की व्यवस्था प्रणाली की तैयारियों में सुविधा के लिए कितने ऋण की मंजूरी दिया है? कितना ऋण दिया है? तो आंसर बनेगा 160 मिलियन डॉलर। आंसर बनेगा सी, 160 मिलियन डॉलर। एडीबी का मुख्यालय कहाँ पे है? मनीला, फिलीपींस में। स्थापना कब होता है? 1966 में। अगला देखिए, फरवरी 2024 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा भारत के नए लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के नए लोकपाल जो है कौन बने हैं? वह बने हैं अजय मानिक राव खानविलकर। अजय मानिक राव खानविलकर बने हैं। आपको बता दें कि पिनाक चंद्र घोष भारत के प्रथम लोकपाल थे, है ना। लोकपाल एक भ्रष्टाचार विरोधी प्राधिकरण निकाय है जो भारत गणराज्य में सार्वजनिक हित का प्रतिनिधित्व करता है। लोकपाल का जो है पद कहाँ से लिया गया है हमारे संविधान में? तो स्वीडन से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। तो निम्नलिखित में से कौन सा चक्रवात जो है मई 2024 को बंगाल की खाड़ी में बना था? कौन सा है बताइए चक्रवात का नाम जो बंगाल में बना था? तो आंसर बनेगा डी रेमेल। आंसर बनेगा डी रेमेल। और इसका नामाकरण कौन किया था? ओमान नामाकरण किया था इसका, इस चक्रवात का। इसका और अरबी भाषा में इसका मतलब क्या होता है? रेत होता है, है ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मैड्रिड ओपन 2024 महिला एकल खिताब किसने जीता है? कौन जीती है? तो इनका नाम है ईगा स्विटेक। आंसर बनेगा ए, ईगा स्विटेक जीती है। टेनिस खिलाड़ी एंड्रे रूबलेव ने 2024 मैड्रिड ओपन पुरुष एकल खिताब जीता है। मैड्रिड शहर जो है स्पेन की राजधानी है। स्पेन के कार्लोस अल्कराज और पोलैंड के ईगा स्विटेक क्रम से 2024 का फ्रेंच ओपन पुरस्कार पुरुष और महिला में टेनिस एकल खिताब जीते हैं। किसी समकोण त्रिभुज की भुजाएं समानांतर श्रेणी में है तो वे समानुपाती होंगी। आपको पता है कैसे समानुपाती होंगी? जो एक भुजा की स्क्वायर होती है वो दो भुजाओं के योग के होल स्क्वायर के बराबर होनी चाहिए, तभी वो एक दूसरे के समानुपाती होंगी। ओके, तो आइए हम लोग देखते हैं कौन किसके हैं। तो आप देखोगे पहले ही ऑप्शन उठा के देखो, दो और चार वाले, कोई भी इसमें दो चार लो या फिर चार पाँच लो, जो आपको मन। तो चलो हम दो और चार लेते हैं। दो और चार प्लस कितने हो जाएंगे? छः का होल स्क्वायर छत्तीस, ये पच्चीस आ रही है क्या?
नहीं हो रहा है ना। अगला उठा के देखो, तीन और चार कितने हो जाएंगे, सात, सात का होल स्क्वायर कितने हो जाएंगे, नहीं तीन का होल स्क्वायर नौ होंगे। यहाँ पे जैसे दो का होल स्क्वायर चार और प्लस इसकी सोलह, तो ये सोलह चार बीस, ये पच्चीस के होल स्क्वायर के बराबर नहीं, ये तीन का होल स्क्वायर नौ, चार का होल स्क्वायर सोलह, ये दोनों का ऐड कितना हो जाएगा पच्चीस, पाँच का होल स्क्वायर करोगे पच्चीस के बराबर, यानी ऑप्शन हमारा क्या है बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखोगे तो बोल क्या रहा है, साइन जो है चौवालीस डिग्री बट्टे cos forty six degree plus sine square sixty degree minus cos पैंतालीस प्लस सेक साठ डिग्री का मान। आप तो यूं ही बता दोगे क्या, ये थोड़ी है चौवालीस और छियालीस वाली, ठीक है, तो उसे कोई परेशानी नहीं है। इसमें हम लोग क्या कर देंगे, तो इसे साइन में हम लोग चेंज कर लेंगे, क्या कि छियालीस है इसमें से हम लोग क्या कर लेंगे चौवालीस घटा लेंगे, तो मतलब हमारा साइन में बदल जाएगा, तो ये दोनों कट के एक आ जाएगा, है ना। अब देखिए साइन साठ की वैल्यू क्या होती है, three root three by two होती है ना। चलिए इसका वैल्यू रखते हैं हम लोग, ये तो वन हो जाएगी, काटेंगे तो ठीक, प्लस साइन साठ की रूट थ्री बाई फोर का होल स्क्वायर, तो सीधे आप करना दो कितना थ्री बाई फोर हो जाएगी, तो हम लोग सीधे रखते हैं थ्री बाई फोर, ठीक है, माइनस कॉस फोर्टी फाइव का बताओ, कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है one by root two, one by root two का होल स्क्वायर करोगे वन बाई रूट टू का तो वन बाई टू हो जाएगा, वन बाई टू रखो, प्लस सेक साठ, सेक साठ का वैल्यू होता है दो, तो चलिए दो और एक तीन हो गई है, ठीक है, तीन को इधर रख दो। अब इसका एलसीएम ले लो, कितनी हो जाएगी चार, चार एलसीएम हो गई, तो ये तीन और माइनस ये कितनी हो जाएगी दो, मतलब एक बट्टे चार आ गए, ठीक है, तो तीन और प्लस एक बट्टे चार है, तो कितने बारह एक तेरह, तेरह बट्टे चार, आंसर डी बन गया यहाँ पे हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहे क्या कि यहाँ पे हमारे पास कि एक, एक सौ पंचानवे मीटर ऊंची चट्टान की चोटी से एक मीनार के शीर्ष और पाद के अवनमन कोण क्रमशः नब तीस डिग्री और साठ डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई हमें मीटर में ज्ञात करना है कि कितना है। चलिए हम लोग बनाते हैं और देखते हैं कि आंसर क्या आ रहा है इसका। देखिए यहाँ पे एक हमने मीनार बनाया, ओके, ये हमारा उन्नयन कोण हो गया, ये तीस है यहाँ पे, ठीक है, और ये कितना है साठ डिग्री है, तीस और साठ हो गए। और ये टोटल जो है ये कितना है वन नाइन्टी फाइव दिया हुआ है, वन नाइन्टी फाइव चट्टान की चोटी है, और इतना ये यदि फाइंड करनी ये वाली हमें, तो ये कितनी हो जाएगी एक सौ पंचानवे में से एक घटा लेंगे हम लोग, तो एक सौ पंचानवे माइनस एच लिख लेते हैं, हाइट को लिए हम एच डाल दिए, ठीक है। अब चलो हमें निकालनी क्या है, तो हमें निकालनी है ये वाली पहले, ओके। तो चलिए ये वाली को हम क्या ले लेते हैं, इसे एच, क्योंकि आप इसे एच लोगे तो ये भी तो एच रहेगी, तो एक सौ पंचानवे में से एच घटा दोगे तो ये निकल जाएगी, ठीक है। चलिए पहले हम लोग इतना कैलकुलेशन करते हैं। हम लोग पहले किसमें आते हैं, इस वाले को देखते हैं, पहले इस वाले, ये जो हमारा एंगल सिक्सटी दिया है इसमें, ठीक है। तो इसमें ये दिया है तो इसे हम फाइंड कर सकते हैं ना। तो आइए हम लोग निकालते हैं। जब P और B है मीन्स क्या होगा, P और B है मतलब टेन सिक्सटी ले लेंगे, tan sixty equal P, P कितनी है हमारे वन नाइन्टी फाइव, बी कितनी है तो बी तो हमें नहीं पता, टेन सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री होता है, equal one ninety five by B C, यानी बी सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी सी इक्वल हो जाएगा one ninety five by root three होगी ना, रूट थ्री। तो ये हमारा क्या आ गया, इतना आ गया बी सी की वैल्यू। अब आप यहाँ पे हम करेंगे क्या कि ये जो बी सी आया है इसे हम लोग और क्या कर सकते हैं, तो रूट इसमें भी कर दो, रूट थ्री और रूट थ्री में गुना, तो ये root three root three three हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव और यहाँ पे आ जाएगा थ्री, ये रूट में थ्री आ जाएगा, थ्री से कटेगी क्या, अठारह और वन फिफ्टीन बिल्कुल कटेगी, तो इसे काट सकते हो आप या यूँ ही छोड़ भी सकते हो, ओके। तो चलो हमारे पास कितना आ गया, एक सौ पंचानवे रूट थ्री बाई थ्री आ गया है। अब हम क्या फाइंड करेंगे यहाँ पे, तो फाइंड अब करेंगे जो हमारा ये मीनार था यहाँ से जो हमने देख रहे थे, अब इसे फाइंड करेंगे, ओके। क्योंकि ये तो निकल गई, ये हमारा कितना आ गया इतना, जब ये इतना है तो ये भी तो इतना ही होगी ना, दोनों सेम है। जब ये इतना आ गया तो क्या ये नहीं निकल जाएगा, तो आइए हमें बी दिया है तो हम एच फाइंड करना है। तो क्या करेंगे, टेन थर्टी रखेंगे क्योंकि इसकी वैल्यू हमारा थर्टी था, तो टेन थर्टी का वैल्यू टेन थर्टी इक्वल क्या है हमारे पास, एक सौ पंचानवे माइनस एच, और नीचे कितना दिया है एक सौ पंचानवे रूट थ्री, या फिर एक सौ पंचानवे रूट थ्री बाई तीन रख सकते हैं जो आपको मन। इसका वैल्यू रूट थ्री दिया है, दिया है ना, तो इस रूट टेन थर्टी का value one by root three होता है, एक सौ पंचानवे माइनस एच बाई कितनी हो जाएगी वन नाइन्टी फाइव। यहाँ पे हमारा वन नाइन्टी फाइव नहीं बल्कि ये हो जाएगा हमारे पास वन और मल्टीपल, यहाँ पे रूट थ्री और बाई वन नाइन्टी फाइव, यही ना होगी, अपोजिट जस्ट इसका हो जाएगा। तो चलिए अब इसे हम लोग डिविजिबल करते हैं, तो ये इससे मल्टीपल, ये इससे मल्टीपल होगा, क्रॉस मल्टीपल कर देते हैं हम लोग, तो कितना हो जाएगा एक सौ पंचानवे गुने तीन माइनस तीन एच इक्वल एक सौ पंचानवे। आप गुना कर दोगे एक सौ पंचानवे माइनस एच को माइनस रूट थ्री गुने रूट थ्री तो तीन आ जाएगा ना, एक सौ पंचानवे आ गया, ठीक। अब आगे नेक्स्ट करोगे यहाँ से एच की वैल्यू निकालोगे तो एच उधर भेज दो, प्लस में आ जाएगी, थ्री एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री एच इक्वल हो जाएगा आपका एक सौ पंचानवे गुने दो बट्टे तीन हो जाएगा। एच हटा दो यहाँ से, एच रहने दो, थ्री हटा दो, तो काटो इसको, तीन छक्के अठारह, तीन पच्चीस पंद्रह गुने दो, पैंसठ दूने एक सौ तीस, आंसर बन गया right answer D. Next question देखिए, कह रहा है क्या के के किस मान के लिए समीकरण जो हमारे पास दिया x square minus k plus one x plus four equal zero के मूल्य जो है बराबर होंगे। तो देखिए यहाँ पे आपको पता होगा क्या कि x square plus b x plus c नहीं, बल्कि हमें फाइंड करना है क्या b square minus four a c equal क्या है जीरो दी हुई है ना। तो चलिए बी स्क्वायर, यहाँ पे हमारे पास बी स्क्वायर इक्वल क्या लिख सकते हैं हम लोग, b square equal four a c हो जाएगा, ठीक है। आपका ए का वैल्यू एक है, बी का वैल्यू कितना है माइनस के प्लस एक है और सी का वैल्यू कितना है चार दिया हुआ है। तो रखिए यहाँ पे बी, बी का वैल्यू हमने जस्ट बोला है ना यहाँ पे के प्लस वन का होल स्क्वायर इक्वल फोर और ए कितना दिया हुआ एक और सी कितना दिया है चार, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा चार चौका सोलह हो गया और इधर इसका के प्लस वन का होल स्क्वायर, तो इसका आप फॉर्मूला बना सकते हैं a square plus b square plus two a b, तो कितना हो जाएगा ये हो जाएगा k square plus two k plus एक इक्वल कितना हो जाएगा सोलह। तो k square plus two k minus पंद्रह, क्योंकि ये सोलह इधर एक घट जाएगा तो k square plus two k minus पंद्रह हो जाएगा इक्वल जीरो होगा। तो यहाँ से पंद्रह और के हमें चाहिए कैसा वैसे कि दो घटे, तो आप तीन पच्चीस पंद्रह कर सकते हो और पाँच में से तीन घटा दोगे तो दो बच जाएगा। तो यानी क्या आ जाएगा हमारा इक्वेशन के प्लस फाइव एक कॉमन होगा और एक होगा के माइनस थ्री इक्वल जीरो, यानी के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के की वैल्यू थ्री आ जाएगी, है ना। तो के का हमारा वैल्यू फाइंड करना था, तो के का कितना आ गया ऑप्शन नंबर थ्री आ गया और एक माइनस फाइव, यानी कि आप ए और सी दोनों बोल सकते हो, है ना, क्योंकि एक प्लस में था तो के का वैल्यू माइनस फाइव भी, तो आप बोल सकते हो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, छह मित्र बैठे हुए हैं, ठीक है, एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके, मतलब सभी ऊपर उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं। तो चलिए हम लोग इनको डेकोरेट करते हैं।
पहले हम लोग लेते एक लाइन, सिक्स व्यक्ति हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः व्यक्ति बचेंगे। अब देखिए बोल क्या रहा है कि केवल तीन व्यक्ति जी के दाईं ओर बैठे हैं, जी जी के दाईं ओर, जी यदि यहाँ है, इनके दाईं ओर कितने, तीन व्यक्ति, एक दो तीन, देख लिए तीन व्यक्ति बैठे हैं। अब बोल रहा है केवल दो व्यक्ति जी और ई के बीच में है, जी और ई, तो लास्ट में होगा ई, तभी तो दो व्यक्ति बैठे होंगे। सी जो है एफ के ठीक दाईं ओर और जी के ठीक बाईं ओर बैठा है। सी कहाँ पे बैठा है, जी के ठीक दाईं ओर, है ना, एफ के ठीक जो है दाईं ओर, एफ, एफ यहाँ पे होगा तभी इसके दाईं ओर, और जी के ठीक बाईं ओर हो गए। एच और ई के निकट पड़ोसी नहीं है, एच और ई, एच जो है ई का निकट पड़ोसी नहीं है, मतलब एच यहाँ पे होगा तो बच गया एक डी, पड़ोसी नहीं। अब पूछ रहा है कि जी और ई के बीच में कौन व्यक्ति बैठे हैं, जी और ई के बीच में एच और डी, एच और डी, ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर डी बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे बताना है जैसे दिया हुआ है क्या कि हकलाना, तो बातचीत, तो इसके लिए क्या होगा बताइए, हकलाना से बातचीत यानी बनेगा दृष्ट वैषम्य दृष्टि, आंसर बनेगा राइट आंसर ए होगा। अब देखिए प्लस का माइनस बदल दिया जाता है, गुणा को भाग में बदल दिया जाता है, तो भाग को गुणा में, तो आप देखोगे क्या ये डिवाइड मल्टीपल है तो इसे डिवाइड में बदल दो, माइनस है प्लस में बदल दो, डिवाइड है मल्टीपल में बदल दो, प्लस है माइनस में बदल दो, इसे बना दो, तो आंसर आपके पास कितने आएंगे, आंसर आपके पास फिफ्टी आएंगे, पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानव मस्तिष्क का ग्राम में वजन कितना होगा, ये आपको बताना होगा, बताइए कितना होगा, तो यह बारह सौ से चौदह सौ के करीब में, आंसर ए बनेगा। मस्तिष्क जो मानव शरीर के केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण अंग है, यह एक आदेश और नियंत्रण तंत्र का तहत कार्य करता है। मानव का जो मस्तिष्क जो है क्रेनियम के अंदर सुरक्षित रहता है। मानव मस्तिष्क का औसत भार जो है लगभग चौदह सौ ग्राम होता है। इसके चारों ओर मेनिन, मेनिनजेज नामक जो एक आवरण पाया जाता है। इस आवरण के तीन स्तर होते हैं, कौन कौन होते हैं, तो आर्केनाइड है ना, ड्यूरोमोटर और पायरो, पायोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्या है इसमें, वे आवृत्ति बीज पौधे जिनके पौधे में दो बीज पत्र होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें कहते हैं हम लोग क्या, तो उन्हें कहते हैं द्विबीजपत्री पौधे। आंसर क्या बनेगा, राइट आंसर डी बनेगा यहाँ पे। आवृत्ति बीजी इस उप प्रभाव के अंतर्गत इन पौधों में सम्मिलित किया गया। आवृत्ति बीजी जो है अस्पर जो है अस्पर्मेटा अस्पर्मेटोफाइटा का उपसंघ है, अस्पर्मेटोफाइटा का जो है उपसर उपसंघ है। आवृत्ति बीजी पादप जो है विभिन्न प्रकार के आवरणों में पाए जाते हैं। अधिकांश जो है आवृत्ति बीजी स्वपोषी होते हैं।
अगला क्या है, नर प्रजनन तंत्र के कौन कौन से अंग में जो है मुख्य अनुवांशिक सामग्री पाए जाते हैं? बताइए कौन कौन से हैं? तो वह शुक्राणु। करेक्ट आंसर बनेगा बी, शुक्राणु। शुक्राणु शब्द जो है यूनानी शब्द स्पर्मा से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है बीज। पुरुष में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तेईस जोड़े होते हैं। अगला है क्वेश्चन कि पौधे में लचीलापन प्रदान करने वाले अस्थायी ऊतक को क्या कहा जाता है? उस ऊतक को क्या कहते हैं? तो इसका कहते हैं कोलेनाइकाम, कोलेनाइकाइमा, कोलेनाइकाइमा कहते हैं। अगला है निम्नलिखित में कौन कोशिका विभाजन को प्रोत्साहित करता है? कौन करता है? तो यह करता है साइटोकाइनिन। आंसर बनेगा साइटोकाइनिन बीजों के अंकुरण को प्रेरित करते हैं। यह पार्श्वकलिकों को वृद्धि को शुरू करता है। अगला है मानव कपाल में अस्थियों की संख्या कितनी होती है? बता दीजिए कितनी होती है? आठ होता है और चेहरा में चौदह होता है, है ना। खोपड़ी में उनतीस होता है और कान में एक कान में तीन और एक दूसरे कान में तीन, मतलब दोनों कितने होते हैं? छः होते हैं। और एक हाथ में कितने होते हैं? तो एक हाथ में तीस होते हैं और दोनों हाथ को मिला ले तो साठ होते हैं, साठ अस्थियाँ होती हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बोल रहा है क्या कि वृक्कों में मूत्र के निर्माण में शामिल दी गई तीन प्रक्रियाओं की सही अनुक्रम निम्नलिखित में विकल्प में दिए गए हैं, वो कौन है बताना है आपको। तो आप देखोगे इसमें कि निस्यंदन, चयनात्मक पूर्ण अवशोषण और निष्कर्षण, यही है दिए हुए आपके तीन प्रक्रियाएं। तो आंसर बनेगा हमारा राइट आंसर बी। निम्नलिखित में से कौन सा भाग पौधे में गैसीय विनिमय में सहायक होता है? तो कौन सा है बताइए? वह जो है रंध्र। कौन सा है? रंध्र। आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर डी होगा। पादप में पत्तियों तथा अन्य कोमल वायवीय भागों की जो है बाह्य त्वचा में छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं, इन्हें क्या कहते हैं? रंध्र कहा जाता है। अगला और लास्ट क्वेश्चन है आपका क्या है कि मानव के पाचन तंत्र में होने वाली कौन सी क्रिया जो है गंदगी पर साबुन के पायसीकरण की क्रिया के समान होती है? कौन सी है बताइए? तो वह जो है पीत लवण द्वारा बड़ी वसा गोलिकाओं को छोटी गोलिका में विघटित किया जाना। तो आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन होगा। पीत रस जो होता है कैसी प्रकृति होती है? क्षारीय होती है। तो आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आएगा। फिर मिलते हैं अगले सेट में, जब तक के लिए धन्यवाद। अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।